दोस्तों, जब हम टैली सॉफ्टवेयर के अंदर कोई लेजर क्रिएट करते हैं या फिर कोई स्टॉक आइटम क्रिएट करते हैं तो सारा डाटा फिलअप करने के बाद में लास्ट ऑप्शन हमारे सामने आता है openingbalance का। जब हम स्टॉक आइटम क्रिएट करते हैं तो ये तीन ऑप्शन हमारे को यहाँ पर दिखाई देते हैं openingbalance के टाइम में, क्वांटिटी, रेट और उसकी वैल्यू। और अगर हम बात करें लेजर की, तो जब हम लेजर क्रिएट करते हैं तो लेजर के अंदर केवल ये सिंगल अमाउंट यहाँ से पूछी जाती है। तो दोस्तों, ये openingbalance होता क्या है और किस कंडीशन के अंदर हमें openingbalance का ये डाटा फिलअप करना पड़ता है, चाहे वो लेजर क्रिएशन की बात हो चाहे वो स्टॉक आइटम की बात हो। तो ये सारी बातें आज की इस वीडियो में हम आपके साथ प्रैक्टिकल शेयर करने वाले हैं कि openingbalance का मतलब क्या होता है और किस कंडीशन के अंदर हमें क्वांटिटी और वैल्यू लिखनी जरूरी होती है। तो वीडियो काफी इंपॉर्टेंट है, विशेषकर एक फ्रेशर अकाउंटेंट के लिए। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना, कोई भी स्टेप इस वीडियो का स्किप बिल्कुल भी मत करना। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मोहन सुथार और स्वागत आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करें उससे पहले आपसे एक छोटा सा निवेदन भी है, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी आप जरूर हिट कर लें, क्योंकि इस चैनल पर आपको आगे भी इसी टाइप की नॉलेजेबल वीडियो लगातार मिलती रहेगी। और आज की वीडियो पसंद आई तो जरूर लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं कि हमें स्टॉक आइटम का openingbalance किस प्रकार से मेंटेन करना होता है। तो दोस्तों, openingbalance का मतलब हो गया भी हमारा जस्ट लास्ट का जो हमारा फाइनेंशियल ईयर था, उस फाइनेंशियल ईयर के दौरान हमने जो भी क्लोजिंग स्टॉक वैल्यू निकाली थी वो हमने इन्वेंट्री बेसिस पे तैयार करी थी। इन्वेंट्री बेसिस का मतलब हमने एक एक स्टॉक आइटम को काउंट किया था और उसी स्टॉक आइटम का हमने क्वांटिटी भी मेंटेन करी थी और उसकी वैल्यू भी मेंटेन करी थी। तो जो हमने लास्ट ईयर यानी कि जो हमारा अब फाइनेंशियल ईयर जैसे कि हमारा बाईस तेईस चल रहा है, तो यानी कि जो हमने एक अप्रैल इक्कीस से लेके इकतीस मार्च बाईस तक का जो हमारा फाइनेंशियल ईयर था और इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस को जो हमारे पास स्टॉक बचा हुआ था उस स्टॉक को हमने काउंट किया। सभी स्टॉक जितने भी हमारे बिजनेस के अंदर प्रोडक्ट थे सभी को हमने काउंट कर दिया और उनकी वैल्यू भी निकाल ली। वैल्यू का मेथड आपकी कंपनी जो भी फॉलो करती है, चाहे वो एवरेज मेथड फॉलो करती हो चाहे वो लास्ट परचेज को फॉलो करती हो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अब मान लीजिए पहले आपका कोई मैनुअल वर्क था या किसी दूसरे अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में काम करते थे, चाहे आप टैली सॉफ्टवेयर में ही काम करते थे, लेकिन अब आपने नया फाइनेंशियल ईयर है जैसे कि बाईस तेईस अभी चल रहा है, तो वो बाईस तेईस आपने टैली सॉफ्टवेयर में एक अलग से कंपनी क्रिएट करके आपने उसको मेंटेन करना स्टार्ट कर दिया। फॉर एग्जाम्पल समझते हैं, हमारे पास ये दो टैली ओपन है।
एक हमने ओल्ड रिलीज टैली के नाम से बनी हुई है और एक हमारे पास में ये न्यू टैली 3.0 के नाम से है। तो हम ये मान के चलेंगे भी ये न्यू टैली 3.0 का है, ये हमारा फाइनेंशियल ईयर 22-23 का इसके अंदर हम वर्क कर रहे हैं, और जो ओल्ड रिलीज का है उसके अंदर हमारा 21-22 का है कि फाइनेंशियल ईयर अभी भी आपको 22-23 ही दिख रहा है, लेकिन हम ये मान के चलेंगे भी इसके अंदर हमारा काम फाइनेंशियल ईयर 21-22 का है। ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे, इस कंपनी के अंदर हमारे पास जो भी स्टॉक आइटम थी, हम स्टॉक समरी पर जाएंगे। मान लीजिए हमारे पास ये स्टॉक आइटम बची हुई थी आइटम ए के नाम से, ठीक है, और इसकी हमारे पास क्वांटिटी बची थी 31 मार्च 2022 को 8 पीस था और इसका पचास रुपये रेट के अनुसार इसकी चार सौ रुपये की वैल्यू बन गई। तो अब हम जब हम नई कंपनी क्रिएट कर लिए टैली सॉफ्टवेयर के अंदर, तो अब हम जैसे ही टैली नई टैली के अंदर इस आइटम ए को क्रिएट करेंगे, जैसा कि मेरे पास बनी हुई है तो मैं इसको अल्टर कर लेता हूँ, जैसे कि मैंने आइटम ए ऑलरेडी बनी हुई है। तो जब हम इस आइटम ए को नई कंपनी के अंदर क्रिएट कर लेंगे स्टॉक आइटम को, तो इसके अंदर हम क्या करेंगे, अब यहाँ पर openingbalance हमें कौन सा लिखना है कि जो हमारे पास लास्ट फाइनेंशियल ईयर के दौरान 31 मार्च को जो स्टॉक की क्वांटिटी बची हुई थी वो क्वांटिटी हमें यहाँ पर लिखनी है। तो क्वांटिटी हमारे पास थी, तो हम इस 8 पीस को यहाँ पे लिखेंगे और वैल्यू थी इसकी चार सौ रुपये की, तो ये चार सौ रुपये हम यहाँ लिखेंगे। ठीक है, अब आप चाहो तो केवल क्वांटिटी भी मेंटेन कर सकते हो वैल्यू को, अगर आप मैनुअली मेथड यूज करते हो, यानी कि क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू आपने मैनुअल रूप से लिखी हुई थी, तो आप वैल्यू को खाली भी छोड़ सकते हो यहाँ पर। मान लीजिए जैसा कि हमने यहाँ पे इसको जीरो कर दिया, तो अब आपकी केवल क्वांटिटी ही मेंटेन रहेगी, इसकी वैल्यू मेंटेन नहीं होगी। अगर आप यहाँ पे चार सौ रुपये की वैल्यू लिख देते हो तो अब उसके बाद में आपको पूरी बैलेंस शीट का डाटा जो 31 मार्च 2022 को आपने तैयार करी थी, उस सभी स्टॉक आइटम की openingbalance प्लस उन सभी के जितने भी हमारे बैलेंस शीट के अंदर लेजर थे, चाहे वो सैलरी क्रेडिटर की हो, डेप्टर की हो, कैपिटल बैलेंस हो, फिक्स्ड असेट हो, जो भी हमारे पास लेजर थे उन सभी के लेजर हमें क्रिएट करने पड़ेंगे और उनके openingbalance हमें लिखने पड़ेंगे। तो इस तरीके से तो हम क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू स्टॉक आइटम के अंदर डाल देंगे। अब हम बात करते हैं लेजर की। तो लेजर का क्या रहेगा, जैसा कि लास्ट ईयर के अंदर हमारे पास हम कुछ लेजर थे, हम बैलेंस शीट को ओपन कर लेते हैं और इस बैलेंस शीट के अंदर हमारे पास कुछ सैलरी क्रेडिटर है, डेप्टर भी हैं। तो मान लीजिए एबीसी ट्रेडर्स के नाम से हमारे पास लास्ट ईयर के अंदर एक कंपनी थी और इस कंपनी का बैलेंस था एक हज़ार पचास रुपये क्रेडिट, यानी कि ये हमने इसको देने थे। तो जब हम नई टैली के अंदर इसका वर्क बनाएं, लेजर क्रिएट करेंगे, तो यहाँ पर हम इसका जो openingbalance है, तो यानी कि लास्ट ईयर का क्लोजिंग बैलेंस आपका नेक्स्ट ईयर का ओपनिंग बन जाएगा। तो अब ये एक हज़ार पचास रुपये हम यहाँ पर मेंशन करेंगे। तो अब आपका ये openingbalance का जो डिफरेंस है वो शो करेगा, कहाँ करेगा, नए वाली बैलेंस शीट के अंदर।
जैसे हम इसको जाएंगे फाइनल रिपोर्ट पर हम जाते हैं, बैलेंस शीट को देखेंगे तो बैलेंस शीट के अंदर आपको जब तक आप अपने लास्ट ईयर का बैलेंस सारा फिलअप कर नहीं देते तब तक ये आपका डिफरेंस इन openingbalance के अंदर से ये नहीं हटेगा, ये आपका कुछ ना कुछ वैल्यू के साथ दिखाई देता रहेगा। जैसे ही हमारी लास्ट ईयर की बैलेंस शीट का सारा डाटा हम openingbalance में नई कंपनी के अंदर डाल देंगे तो ये डिफरेंस इन openingbalance है जो आपका हट जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको समझ में आएगा भी हम openingbalance को किस कंडीशन के अंदर मेंटेन करते हैं। अगर आपने पहली बार ही कंपनी क्रिएट करके स्टार्ट किया बिजनेस, तब आपका ये openingbalance है जो बिल्कुल जीरो रहेगा। उस कंडीशन के अंदर हमें न तो किसी लेजर के अंदर openingbalance लिखना और ना ही किसी स्टॉक आइटम के अंदर हमें क्वांटिटी और उसकी वैल्यू लिखनी, क्योंकि लास्ट ईयर हमारे पास कुछ भी बचा हुआ नहीं था, हमने इसी फाइनेंशियल ईयर के दौरान है जो बिजनेस स्टार्ट किया टैली सॉफ्टवेयर के अंदर। तो दोस्तों आज की वीडियो पसंद आई, अगर नॉलेजेबल लगी है तो प्लीज़ Video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ वो भी जरूर कर लेना।